क्या दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. आप लोग देख रहे हैं जो निफ्टी तेईस हजार का लेवल टच करने के बाद यहां पर बाईस हजार नौ सौ के आसपास इधर ट्रेड कर रहा है और माना जा रहा है कि निफ्टी के अंदर और स्ट्रॉन्ग जो बुलिश मोमेंटम है इधर से आ सकती है। तो एक सही समय आ जाता है अपने पोर्टफोलियो को अपडेट करने का। अगर आप भी अपने पोर्टफोलियो के अंदर कोई कंपनी ऐड कर रहे हो या फिर कोई स्टॉक ऐड कर रहे हो तो आपको कुछ पैरामीटर है उनके ऊपर है ना आपको एनालिसिस करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। आपको ये जरूर देखना चाहिए कि कंपनी का जो एमएसीडी जो क्रॉसओवर है किस तरह का है, कंपनी की रेवेन्यू किस तरह की है, कंपनी ने Dividend किस तरह से इधर दिया और कंपनी का जो ओवरऑल रेवेन्यू ब्रेकअप है ना वो किस तरह से इधर चल रहा है। अगर इन पैरामीटर को हम मद्देनजर रखते हैं तो एक हम अच्छी कंपनी है ना इधर चुन पाएंगे। यहां पर काफी ज्यादा दोस्तों इन पैरामीटर को नजर करते हुए हम जो एनालिसिस कर रहे थे तो एक कंपनी इन पैरामीटर पर है ना मुझे आज की डेट में खरी उतरती हुई दिखाई दी, उसका नाम है KRYSTAL INTEGRATED SERVICES LIMITED। यहां पर कंपनी का पूरा टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे, साथ में कंपनी की मीडिया अपडेट को भी इधर कवर करेंगे। इसके लिए लेकर चलता हूं मैं अपने लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और हर एक पॉइंट इधर बारीकी से क्लियर करते हैं। तो चलिए दोस्तों आज कुछ नया सीखते हैं। तो KRYSTAL INTEGRATED SERVICES LIMITED का टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस करने से पहले हम इसका बिजनेस प्रोफाइल देख लेते हैं। तो यहां पर अगर कंपनी देखेंगे, यहां पर जो इंटीग्रेटेड फैसिलिटी जो मैनेजमेंट सर्विसेज है, स्टाफिंग सॉल्यूशन एंड जो पेरोल मैनेजमेंट है, private security and manned guarding है, साथ में यहां पर जो कैटरिंग है और जो अदर सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। यहां पर अगर सेक्टर देखोगे hospital, education, banking and financial services, public administration, airport, industrial, यहां पर इन सेक्टरों के अंदर काम करती है। यहां पर अगर इनका वर्क प्रोसेस देखते हैं तो उनतालीस हजार छह सौ छिहत्तर से ज्यादा इंप्लॉइज है, यहां पर तीन सौ बारह से ज्यादा जो ऑफिस इंप्लॉइज है, दो सौ चौवन से ज्यादा क्लाइंट्स है, इक्कीस से ज्यादा जो ब्रांच है और यहां पर चौदह लोकेशन से ज्यादा कंपनी काम कर रही है और बाईस साल से ज्यादा का यहां पर कंपनी को एक्सपीरियंस है। यानी ओवरऑल दोस्तों इनकी परफॉर्मेंस मुझे काफी ज्यादा अच्छी लगती है। यहां पर देखिए जो कंपनी है इसका जो मार्केट कैप एक हजार अठानवे करोड़ रुपए है, करंट प्राइस है सात सौ छियासी रुपए है। यहां पर एक ही दिन के अंदर पांच परसेंट तक की जो अपर साइड मूवमेंट इस कंपनी ने दी है। हाई इसने एक हजार चौबीस का इधर लेवल टच किया था। जो स्टॉक का पी बाईस के आसपास है, बुक वैल्यू इसकी टू सिक्सटी सेवन रुपीज है, फेस वैल्यू इसकी दस रुपए है और रिटर्न ऑन इक्विटी आपको अठारह परसेंट से ज्यादा इधर है ना दिखाई दे जाएगी। यहां पर साथ में दोस्तों अगर हम देखते हैं कंपनी का दोस्तों ओवरऑल परफॉर्मेंस मुझे काफी ज्यादा इधर है ना मजबूत लग रहा है। साथ में यहां पर दोस्तों कंपनी के अंदर जो रेवेन्यू ग्रोथ है ना आपको उनतीस परसेंट से ज्यादा ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर, Dividend इसने पंद्रह परसेंट तक का इधर दिया है। साथ में यहां पर जो अगर हम एडवांस चार्ट के अंदर देखते हैं तो जो एमएसीडी है यानी मूविंग एवरेज कन्वर्जन डाइवर्जेंस है ना, एक स्ट्रॉन्ग दोस्तों जो बुलिश मोमेंटम दे रहा है अपर साइड के लिए और यहां पर लॉन्ग टर्म के लिए ना हम इसको होल्ड कर सकते हैं। यहां पर साथ में दोस्तों अगर आप एक, अगर दूसरे दोस्तों जो टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस है, जो बड़े बड़े एनालिस्ट हैं जो कि सेबी रजिस्टर है, अगर हम उनकी बात मानते हैं तो यहां पर है ना दोस्तों इसका जो टारगेट है पंद्रह सौ रुपए के आसपास इधर दिया गया है। और यहां पर साथ में अगर, अगर आप लोग देखोगे दोस्तों स्ट्रॉन्ग है ना इधर सात सौ रुपए का लेवल टच करने के बाद यहां से देखिए आपको है ना एक स्ट्रेट लाइन है ना जो आपको है ना भैया एक ट्रेंड लाइन बनती हुई नजर दिखाई दे जाएगी। जैसे दोस्तों हम एमएसीडी और साथ में वॉल्यूम को अगर देखते हैं तो यहाँ पर स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम है ना कंपनी के स्टॉक के अंदर ट्रेड हो रही है और एक स्ट्रॉन्ग दोस्तों जो एमएसीडी क्रॉसओवर यहाँ पर दिखाई दे रहा है और यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन है अपर साइड मूवमेंट दे रही है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों जो लेवल दिए गए हैं टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस दोस्तों जो सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजरों के द्वारा, फंड दोस्तों जो हाउसेज है उनके द्वारा इस लेवल के ऊपर है ना कंपनी बहुत ही जल्दी इधर है ना टच कर सकती है। साथ में यहाँ पर एक चीज और अगर आप लोग देखोगे, हम इसके फाइनेंशियल डाटा को देखते हैं तो यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर देख लीजिए, कंपनी अगर जो प्रॉफिट है ना यहाँ पर मार्च 2020 के अंदर 25 करोड़ था, मार्च 21 के अंदर 22 करोड़, मार्च 2022 के अंदर 26 करोड़, यहाँ पर मार्च 23 के अंदर 38 करोड़ और यहाँ पर मार्च 24 के अंदर 48 करोड़ रुपए पहुंच गया। तो एक चीज देख लीजिए, ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर है ना कंपनी का दोस्तों जो नेट प्रॉफिट है ना कंटिन्यू यहाँ पर ग्रो हो रहा है एक सीडी की भांति, और इसलिए कंपनी के टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। यहाँ पर कंपनी के अगर हम कंपाउंड सेल्स ग्रोथ देखते हैं तो टीटीएम 44% तक का है, जो अपने आप में मायने रखता है। कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ भी यहाँ पर है ना ट्वेंटी, ट्वेंटी नाइन परसेंट तीन साल का और टीटीएम 44% के आसपास दिखाई दे रहा है। यहां पर अगर हम रिटर्न ऑन इक्विटी देखते हैं तो लास्ट ईयर की 18% से ज्यादा है ना आपको भैया दिखाई दे जाएगी। साथ में यहाँ पर कंपनी के दोस्तों अगर हम बैलेंस शीट भी देखते हैं और अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट देखते हैं तो क्वार्टरली भी आपको है ना यहाँ पर जो नेट प्रॉफिट है देख सकते हैं दिसंबर 23 के अंदर जो 12 करोड़ था, मार्च 24 के अंदर ये 15 करोड़ रुपए पहुंच गया। तो कंपनी बहुत ही अच्छा है ना इधर भैया जो अपना जो प्रॉफिट है ना उसको मेंटेन किए हुए है। साथ में अगर हम इनका रेवेन्यू ब्रेकडाउन को देखते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो भैया हाउस कीपिंग से 30%, एमईपी जो सर्विसेज है 20%, जो स्पेशल सर्विसेज है उससे 15% का दोस्तों जो ओवरऑल अगर हम देखते हैं रेवेन्यू ब्रेकडाउन है ना यहाँ पर बनता हुआ जा रहा है। तो दोस्तों अगर हम न्यूज आर्टिकल को भी इधर देखते हैं तो यहाँ पर देख सकते हो कि जो KRYSTAL INTEGRATED SERVICES लिमिटेड है, यहाँ पर देखिए जो शानदार नतीजे के बाद इस स्मॉल कैप शेयर पर एक्सपर्ट की बदले 100% जो है ना रिटर्न के लिए ना खरीदने की सलाह, यानी कि दोस्तों जो बड़े बड़े जो आर्टिकल्स हैं वहां भी यहाँ पर जो बाइंग की रेट इधर है ना दी जा रही है। यहाँ पर देख सकते हो कि जो उच्च स्तर एक हजार बाईस है, जबकि जो बावन हफ्ते का जो निचला स्तर छह सौ इक्यासी रुपए है। तो यहाँ पर जो बाइंग की रेटिंग दी जा रही है। और साथ में दोस्तों कंपनी का अगर आप ओवरऑल देखते हैं, यहाँ पर चार्ट भी देखते हैं तो जो एडवांस चार्ट हमने बताया तो यहाँ पर है ना एक स्ट्रॉन्ग बुलिश मोमेंटम मुझे है ना बनती हुई दिखाई दे रही है और इस लेवल से है ना ये कंपनी का स्टॉक है ना एक अपर साइड मूवमेंट जा सकता है। तो यहां से हम अपनी जो बाइंग है ना वो बना सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस खुद की जरूर करनी है। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, कोई कमेंट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।